हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ Pradhan Mantri Awas Yojana में आप कोई भी शिकायत कैसे कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, आज मैं आपको ऐसा कुछ नंबर बताऊंगा, इस नंबर पर आप डायरेक्ट कॉल करके कोई भी शिकायत या तो कोई भी हेल्प ले सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, बहुत सारा टाइम में क्या होता है, बहुत लोगों के पास पहले से ही पक्का मकान होता है, फिर भी बहुत लोगों को Pradhan Mantri Awas Yojana मिल जाता है। और बहुत लोग ऐसे भी हैं जिसके पास कोई भी मकान नहीं है। तो इस सिचुएशन में आप शिकायत कर सकते हैं कि आपके पास कोई भी मकान नहीं है और आपको Pradhan Mantri Awas Yojana में कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या प्रोसेस है, पूरी प्रोसेस की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। और बहुत लोग दोस्तों वैसे भी है जिनका नाम लिस्ट पर आ चुका है लेकिन उसको कोई भी पैसा नहीं मिल रहा है मकान बनाने के लिए, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आप शिकायत कर सकते हैं। और बहुत लोगों के साथ क्या होता है दोस्तों, Pradhan Mantri Awas Yojana में बहुत लोग चार्ज करते हैं कि आपको इतना पैसा देना होगा Pradhan Mantri Awas Yojana पाने के लिए। तो इस सिचुएशन में आप कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों, अगर आप Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin के लिए कोई भी शिकायत या कोई भी हेल्प लेना चाहते हैं तो आपको इस नंबर पर कॉल करना होगा, ठीक है। ये नंबर है one eight double zero double one six double four six, ठीक है। तो आपको इस नंबर पर कॉल करना है। दूसरा नंबर दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये है उर्बन एरिया का। तो यहाँ पर यह नंबर है one eight double zero double one double three double seven, ठीक है। यहाँ पर उर्बन के लिए और एक नंबर दिया हुआ है, यहाँ पर है one eight double zero double one double three double eight, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपको और एक नंबर मिलेगा, ये है one eight double zero double one six one six three. और यहाँ पर आपको राज्यों का हेल्पलाइन नंबर देखने को मिलेगा one eight double zero three four five six five two seven, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके अगर आपको कोई भी कंप्लेंट करना है या तो कोई भी हेल्प लेना है तो आप ले सकते हैं। ये बिल्कुल टोल फ्री नंबर है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों बहुत लोगों ने मुझे कमेंट किया है, बहुत लोगों के पास बहुत सारा कंप्लेन है। तो इस सिचुएशन में दोस्तों आप इस नंबर पर डायरेक्ट कांटेक्ट करके कोई भी कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि Pradhan Mantri Awas Yojana में आपको कैसे कंप्लेन करना है।